गुयाना के राश्पती, डॉक्टर महमद इरफान अडिली जी, सुरिनाम के राश्पती, श्री चंद्री का प्रशाद संतोगी जी, मद्य प्रदेश के राश्पाल, श्री मंगुबय पटेल, मुख्य मंत्री सिवरासी चववान, विदेश मंत्री स्री एस जैसंकर जी, मंत्री मंदल के अन्य सहयोगी गण, और प्रवासी भारती दिवस संब्यलन में, विश्व भर्चे पधारे, मेरे प्रिय भाईयों और बहनों, आप सभी को दोहजार पैईस की मंगल काम नाए, करीब चार वर्षों के बाद, प्रवासी भारतीय दिवस संब्यलन एक बार फिर अपने मुल स्वरूप में, अपनी पूरी भव्यता के साथ हो रहा है, अपनों से आमने सामने की मुलाकात का, आमने साने की बात का अपना अलग ही आनन्द भी होता है, और उसका महत्पब भी होता है, मैं आप सभी का 130 करोड भारत वासियों की और से अभिनंदन करता हूँ, स्वागत करता हूँ, बाई और बहनों, यहां उपस्तित प्रतेट प्रवासी भारतिया, अपने अपने खेत्रों में और साधारन उप्लद्धियों के साथ, अपने देश की माटी को नमन करने आया है, और यह प्रवासी भारतिय सम्मेलन, मद्यप्रदेश की उस धर्ती पर हो रहा है, जिसे देश का रदैक्षेत्र कहा जाता है, MP में मा नर्दा का जल, यहां के जंगल, आधिवासी परंपरा, यहां का अध्यात्मा, ऐसा कितना कुछ है, जो आपकी इसी आत्रा को अविश्मन ये बनाएगा, अभी हाली में, पास ही उज्जेन में, भगवान महाकाल के महालोग का भी भव्य और दिव्य विस्तार हुआ है, मैं आशा करता हूँ, आप सब वहाँ जाकर, भगवान महाकाल का अशिरवाद भी लेंगे, और अध्वूत अनुभों का हिस्सा भी बनेंगे, साथियों, वैसे हम सभी अभिज्जी सहर में हैं, वो भी अपने आप में अध्वूत है, लोग कहते हैं कि इंदोर एक शहर है, लेकिन मैं कहता हूँ, इंदोर एक दौर है, ये वो दौर है, जो समय से आगे चलता है, फिर भी विरासत को समेटे रहता है, इंदोर ने स्वत्तता के ख्षेत्र में देश बेक अलग पहचान साफित की है, खाने पिने के लिए अपन इंदोर अपन का हिंदोर अपन का इंदोर देशी नहीं, पुरी दुनिया में लाजवाब है, इंदोरी नमकिन का स्वाद यहां के लोकों के, यहां पर जो वोहे का पैशन है, साबुदाने की खिच्डी, कचोरी समोसे सिकंजी, जिसने भी इसे देखा, उसके मुह का पानी नहीं रुका, और जिसने इने चखा, उसने कहीं और मुड कर नहीं देखा, इसी तरह, चपन दुकान तो प्रसिद है, सराफा भी महत्वपूम है, यही बज़ है, कि कुछ लोग, इंदोर को, स्वच्चता के साथ साथ, स्वाद की राजधानी भी कहते हैं, मुझे भी स्वास है, यहां के अनुभव, आप खुद भी नहीं भूलेंगे, और वापस जाकर, दूसरों को यहां के बारे में बताना भी नहीं भूलेंगे, यहां के बारे में प्रवाशी भारती दिवस, इस प्रवाशी भारती दिवस, इस पेशल इन वेज वेज़ बेडेटे, 75 यह उप इन्या इनिपनेंज जस्त फु मुझे अगो, A digital exhibition related to our freedom struggle has been organized here. It brings the glorious era in front of you again. Friends, the nation has entered the Amrit Kaal of the next 25 years. Our प्रवाशी भारतियस have significant place in this journey. India's unique global vision and its important role in the global order will be strengthened by you people. साथियों हमारे यहां कहा जाता है, स्वदेशो भूवन त्रयम, अर्थात हमारे लिए पुरा समसार ही हमारा स्वदेश है, मनुष्य मात्र ही हमारा बंदू बांदव है, इसी वैचारिक बुनियाद पर हमारे पुर्वजों ने भारत के सांस्कृतिक विस्तार को आकार दिया भा, हम दुनिया के अलग-अलग कौनों मगे हमने सब्धिताओं के समाघं के अने अन्यंत संभावनाओं को समझा, हमने सद्यों पहले वैचिव व्यापार के असाधान परंपरा शुरू की थी, हम असीम लगने वाले समंदरों के पार गए, अलग-अलग देशों, अलग-अलग सब्धिताओं के बीच, व्यावसाई समंद कैसे साजी, समुरुधी के रास्ते खोड़ सके भारतियों और भारतियों ने करके दिखाया, आज अपने करोडों प्रवासी भारतियों को, जब हम ग्लोबल मैप पर देखते हैं, तो कई तस्वीरें एक साथ उभरती हैं, दुनिया के इतने अलग-अलग देशों में, जब भारत के लोग एक कॉमन फैक्टर की तरह दिखते हैं तो, वसुधय कुटम कम की निभावना उसके शाक्षा दर्शन होते हैं, दुनिया के किसी एक देश में, जब भारत के अलग-अलग प्राम्तों, अलग-अलग छेत्रों के लोग मिलते हैं, एक भारत स्रेष्ट भारत का सुखद एहसास भी होता है, दुनिया के अलग-अलग देशों में, जब सबसे शांत्य प्रिय लोक्तांत्रिक और अनुशासित नागरिकों की चर्चा होती हैं, तो मदर अब डेमुक्रसी होने का भारतिय गवरव अनेक गुना बढ़ जाता है। और जब हमारे इन प्रवासी भारतियों की योगदान का विश्व आकलन करता है, तो उसे ससक्त और समर्थ भारत इसकी आवाज सुनाई देती है। इसलिए ही तो मैं आप सभी को, सभी प्रवासी भारतियों को विदेशी धर्ती पर भारत का राष्ट दूत ब्रेंड एम्बेसेडर कहता हूँ, सरकारी व्यवस्ता में राष्ट दूत होते हैं, भारत की महान विर्यसत में आप राष्ट दूत होते हैं। प्राष्ट प्राष्ट दूत हैं। प्राष्ट अप्राष्ट दूत हैं। you are brand ambassadors of yoga and ayurveda you are also brand ambassadors of India's cottage industries and handicrafts at the same time you are also brand ambassadors of India's millets you would already know that 2023 has been declared by the United Nations as the international year of millets I appeal to you to take some millets products with you while returning you also have another important role to play in these rapidly changing times you are the people who will address the world's desire to know more about India today the whole world is waiting and watching India kindly with great interest and curiosity it is important to understand why I am saying this you are the people who have been inaudible I am जब भारत कोवीट महामारी के बीच कुछ महिनों में ही स्वदेशी वैक्सिन बना लेता है, जब भारत अपने नागरिकों को 220 करोड से ज़्यादा वैक्सिन डोज मुप्त लगाने का रेकॉर्ड बनाता है, जब वैश्वीक अस्तिर्था के बीच भी भारत विश्व की उभरती अर्तिववस्ता बनता है, जब भारत विश्व की बड़ी एकोनमी से कॉम्पीट करता है, तोब फाइव एकोनमी में शामिल होता है, जब भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप इको सिस्टिम मनता है, जब मोबाइल मैनुपेक्टिरिंग जैसे एक शेत्रों में, इलेक्ट्रोनिक मैनुपेक्टिरिंग जैसे एक शेत्रों में, मेक इन इंडिया का डंग का बसता है, जब भारत अपने दम पर, टेजस फाइटर फ्लेंड, एरक्राप्ट केरियर, आयनेस विक्राम और अरिहंत जैसी नुकलियर सब्मरीन बनाता है तो स्वाभाविक है दुनिया और दुनिया के लोगों में कुरियोसिटी होती है कि भारत क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है लोग जानना चाहते हैं कि भारत की स्पीड क्या है, स्केल क्या है, भारत का फ्यूचर क्या है इसी तरह जब कैस्ट्लेस एकोनमी की बात होती है, फिंटक की चर्चा होती है तो दुनिया ये देखकर हरात में है, कि विश्व के 40% रियल टाइम डिजिटल ट्रांजिक्शन भारत में होते हैं जो स्पेस के फ्यूचर की बात होती है, तो भारत की चर्चा स्पेस टेक्नोलोजी के मोस्ट एडवांस देश्व में होती है भारत एक बार में सो सो सेटलाइट लॉंच करने का रिकॉर्ड बना रहा है सौफ़एर और डिजिटल टेकनोलोजी के खेतर में हमारी ताकत दुनिया देख रही है आप में से बहुत से लोग भी इसका बहुत बड़ा जरिया है भारत का ये बढ़ता हुआ सामर्थ भारत का ये तमखम भारत की जुड़ों से जुड़े हर व्यक्ति का स्चीना चौड़ा कर देता है वैश्विक मंजपर आज भारत की आवाज भारत का संदेश भारत की कही बात एक अलग ही माइने रखती है भारत की ये बढ़ती है ताकत आने वाले दिनों में और जादा बढ़ने वाली है और इसलिए भारत के प्रती जिग्या साथ भारत के प्रती क्रियोसिटी भी और बढ़ेगी और इसलिए विदेश में रहने वाले भारतिय मुल्के लोगों की प्रवासी भारतियों की जिम्मेदारी भी बहुत बढ़ जाती है आपके पास आज भारत के बारे में जितनी व्यापक जानकारी होगी उतना ही आप दूसरों को भारत के बढ़ते सामर्थे के बारे में बता पाएंगे और तप्षों के अधार पर बता पाएंगे मेरा आग्रह है कि आपके पास कल्चरल और स्पिरिचल जानकारी के साथ साथ भारत की प्रगती की अपडेटेड इनफर्मेशन होनी चाहिए साथियों आप सबको ये भी पता है इस वर्ष भारत दुनिया के जी ट्वेंटी समुह की अत्यक्षताभी कर रहा है भारत इस जिम्मेदारी को एक बड़े आउसर के रुप में देख रहा है हमारे लिए ये दुनिया को भारत के बारे में बताने का आउसर है ये दुनिया के लिए भारत के अनुभावों से सीखने का पुराने अनुभावों से सस्टेनेबल फ्यूचर की दिशात ताय करने का आउसर है हमें जी ट्विंटी केवल एक डिप्लोमेटिक इवेंट नहीं बलकि जन भागीदारे का एक अइतिहासिक आवेजन बना रहा है इस दोरान विश्व के विभिन देश भारत के जन जन के मन में अतित्री देवो भव की भावना का दर्शन करेंगे कि आप भी अपने देश से आ रहे प्रतिनीजियों से मिलकर उन्हें भारत के बारे में बता सकते हैं इससे उन्हें भारत पहुंचने से पहले ही अपनत्व और स्वागत का एहसास होगा साथियों और मैं तो यह भी कहूंगा कि जब G20 समीट में क्योंकि कोई 200 मिटिंग होने वाली है हिंदुस्तान के अलग लग शहरों में जाने वाले वापिस जाने के बाद वहां पर रहने वाले प्रवासी भारतियों उनको बुलाएं भारत में गए थी तो कैसा रहा उनके अनुभव सुने मैं समयता हूं कि उनके साथ हमारे बंधन को और मजबूत करने के लिए आउसर बन जाएगा साथियों आज भारत के पास न केवल दुनिया के नौले सेंटर बनने का बलकी स्कील केपिटल बनने का सामर्त भी है आज भारत के पास सक्षम युवाओं के बड़ी तादाद है हमारे युवाओं के पास स्कील भी है बैल्यूज भी है और काम करने के लिए जरूरी जज़बा और इमानदारी भी है भारत की ये स्कील केपिटल दुनिया के विकास का एंजिन बन सकती है भारत में उपस्तित युवाओं के साथ ही भारत की प्रात्विक्ता वो प्रवासी युवा भी है जो भारत से जुड़े हैं हमारे नेक जनरेशन युवा जो विदेश पे जन में हैं वही पले बड़े हैं हम उने भी अपने भारत को जानने समझने के लिए कई आउसर दे रहे हैं नेक जनरेशन प्रवासी युवाओं में भी भारत को लेकर उत्सा बढ़ता चला जा रहा है वो अपने माता पिता के देश के बारे में जानना चाहते हैं अपनी जड़ों से जुड़ना चाहते हैं यह हम सब की जिम्मेदारी हैं कि हम युवाओं को नवकेवल देश के बारे में गहराई से बताएं बलकि उन्हें भारत दिखाएं भी पारमपारिक बोथ और आधुनिक नजर के साथ ये युवाओं फ्यूचर वर्ड को भारत के मारे में कहीं ज्यादा प्रभावी डंग से बताब आएंगे जितनी युवाओं में जिग्या सब बढ़ेगी उतनाही भारत से जुड़ा परियाटन बढ़ेगा भारत से जुड़ी रिसर्च बढ़ेगी भारत का गवरों बढ़ेगा ये युवां भारत के विभिन परवों के दोरां प्रसित्य मेलों के दोरां आ सकते हैं या फिर बुद्ध सरकीर, रामा एड़ सरकीर का लाप उठा सकते हैं वो आजादी के अमरत महोसों के तहद होरे कारकमों में भी जुड़ सकते हैं साथियों मेरा एक और सुझावा है कई देशों में भारत से प्रवासी कई सद्यों से जाकर बसे हैं भारतिये प्रवासियों ने वहां के राष्ट के निर्मान में अपने असाधरन योगदान दिये हमें इनकी लाइज उनके स्ट्रगल्स और उनके एच्चिवमेंट्स को डॉक्यमेंट करना चाहिए हमारे कई भुजुर्गों के पास उस जमाने की कई मेमरीज होगी मेरा आग्र है कि उनिवर्सिटी के माध्यम से हर देश में हमारे डाइस्फोरा के हिस्ट्री पर ओडियो वीडियो या लिखी डॉक्यमेंटिशन के प्रयास किये जाएं इसात्यों कोई भी राष्ट उससे निष्ठा रखने वाले हर व्यक्ति के दिल में चीवीत रहता है। यहां भारत से पूरा भारत मिल गया कि यानि आप जहां रहते हैं भारत को अपने साथ रखते हैं भीते आठ वर्षों में डेश ने अपने डायस्फुरा को ताकत देने के लिए हर संभव प्रयास किया है आज भारत का ये कमिट्मेंट है कि आप दुनिया में कहीं भी रहेंगे देश आपके हितों और अपेशाओं के लिए आपके साथ रहेगा मैं गयाना के राश्पती जी और सुरी नाम के राश्पती जी का भी रुदैस से अभार व्यक्त करता हूं भिनंदन करता हूं कि इस महत्वपुन समारों के लिए उन्होंने समय निकाला और उन्होंने जितनी बाते आज हमारे सामने रखी है वे वाकई बहुत उप्योगी है और मैं उनको विश्वान दिलाता हूं कि जिन सुझावों को उन्होंने रखा है उस पर भारत जरूर खरा उतरेगा मैं गया ना जी के राजपती जी का भी बहुत आभारी हूं कि उन्होंने आज काफी पुरानी यादें साजा की क्योंकि जब मैं गया ना गया तो मैं कुछ भी नहीं था मुखमंद्र भी नहीं था और तब का नाता उन्होंने याद करके निकाला में उनका बहुत-पहुत आभारी हूँ मैं फिर एक बार आप सभी प्रवासि भारती दिवस के लिए यह समारों में आए बीच के गैप के बाद मिलने का मौका मिला है मेरी तरफ से आपको अनेक अनेक शुब कामनाएं हैं बहुत लोगों से मिलना होगा बहुत लोग चीज़े जानने को मिलेगी जिससे लेकर के उस मुर्तियों को लेकर के फिर अपने कारक्षेतर में लोटेंगे अपने रिस्प्रक्टिव कंट्री में जाएंगे मुझे विश्वास है कि भारत के साथ जुडाओं का एक नया यूग शुरू होगा मेरी आपको बहुत बहुत शुब कामनाएं धन्यवाद